Hello beautiful people, welcome to Lucknow Locals. आज हम बात करने वाले हैं roti casserole के बारे में। एक ऐसा casserole जिसमें हम रोटी सर्व कर सकते हैं, रोटी स्टोर कर सकते हैं। हमें किसी भी तरीके का रोटी क्लॉथ लगाने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली इसमें रोटी स्टोर कर सकते हैं, जिसमें रोटी सौगी नहीं हो जाती है, नमी जो रोटियों में आ जाती है वो इश्यूज नहीं आएंगे। तो यहाँ पे आज हम आपको इंट्रोड्यूस करने वाले हैं और साथ ही साथ बताने वाले हैं cello की roti plus casserole के बारे में और borosil के roti server के बारे में। एक एक करके दोनों के बारे में हम डिटेल बताएंगे और प्रॉपर एक ऐसी डिटेल देंगे जिससे आप एक रोटी और बेहतर casserole खरीद सके। अगर इनमें से कोई भी ऑप्शन अच्छे आपको लगते हैं या अगर आप खरीदना चाहते हैं बेस्ट बाय casserole, तो इसी वीडियो के नीचे हमने आपको दे रखे हैं इसके लिंक्स, बाय लिंक्स, जो कि ऑल ओवर इंडिया के लिए वैलिड है और जो अच्छे अच्छे ऑफर्स आ रहे हैं वो भी आपको वहीं से मिल जाएंगे। तो अगर आप ये casserole खरीदना चाहते हैं, आपको पसंद आता है ये वीडियो देखने के बाद, तो हमारी वीडियो के नीचे इसका बाय लिंक दिया है जहां से आप इन कैसरोल्स को खरीद सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं, इनका थोड़ा बहुत कंपैरेटिव रिव्यू करेंगे और इसके बारे में डिटेल बताएंगे। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं borosil के insulated server के बारे में, ये आता है स्टेनलेस स्टील का। मगर अगर इस casserole की मैं बात बताता हूँ, ये अंदर की तरफ से पूरी तरीके से सीमलेस और जॉइंटलेस रहता है और साथ ही साथ ऐसा ही सिमिलर casserole cello की तरफ से भी आता है, जिसका लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है खरीदने के लिए। सिर्फ डिफरेंस क्या होता है कि borosil में इस टाइप का कोस्टर प्लेट मिल जाती है जिसमें आप इजीली रोटी रख के इसके अंदर रख सकते हैं और रोटी आपकी भीगेगी नहीं, रोटी में नमी नहीं आएगी, सॉगीनेस नहीं आती है। और ये जो है आपको ग्लास लिड के साथ मिलता है। दो वेरिएंट्स मिलेंगे, 1.1 लीटर एंड 2.5 लीटर। तो अगर आप borosil का ये casserole खरीदना चाहते हैं तो उसका हमने जो बेस्ट बाय है उसका नीचे लिंक दे दिया है, बाय लिंक दे दिया है, जहां से आप इसको खरीद सकते हैं। मगर अभी थोड़ा सा वेट करिएगा क्योंकि यहाँ पे एक चीज मैं आपको और बताने वाला हूं। अगर हम cello के roti casserole की बात करते हैं तो यहाँ पे दो वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं। एक मिलता है इस टाइप का प्लास्टिक casserole जो कि अंदर की तरफ से कंप्लीट स्टेनलेस स्टील है और इसमें आपको मिल जाती है इस टाइप की रोटी रखने के लिए मैश। अब ये वाली जो ट्रे मिलती है इसमें, इसमें क्या है कि सिर्फ रोटी ही नहीं, आप इसमें पकौड़ी भी सर्व कर सकते हैं। और जो ड्रॉबैक हमें borosil में मिलता है, borosil में जो ये वाला कोस्टर मिलता है इसे हम आप पकौड़ी नहीं रख सकते हैं, तो ये पकौड़ी के लिए नहीं होता, बाकी सर्वर्स के लिए नहीं होता, स्पेशली रोटी के लिए होता है। मगर अगर हम बात कर लेते हैं cello के स्टेनलेस स्टील roti casserole के बारे में, तो इस टाइप की सिमिलर फिनिशिंग आपको मिलती है। साइड में एक जरा से हैंडल्स मिल जाएंगे जो कि बाहर की तरफ से लगे हुए होते हैं, अंदर की तरफ से उसमें भी सीमलेस फिनिश मिलेगी, मगर उसका कॉन्सेप्ट इस टाइप का होता है कि मतलब cello में आपको इस टाइप का मैश मिल जाता है स्टेनलेस स्टील casserole में। उसका लिंक मैंने भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सिमिलर साइजेस आते हैं लगभग वन पॉइंट समथिंग में और 2.5 लीटर के आसपास में, उसमें भी साइजेस आपको आते हैं। तो अगर cello का आप roti casserole स्टील का लेना चाहते हैं तो वो आपके लिए borosil से ज्यादा बेहतर ऑप्शन होगा अगर आप रोटी के साथ साथ पकौड़ियां और भी चीज सर्व करना चाहते हैं। और अगर आप बजट की बात करते हैं, अगर हम चाहते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि बजट में अगर आपको casserole और roti casserole मिल जाए, तो मैं आपसे कह सकता हूं इंडिया का टॉप सेलिंग casserole cello का रोटी प्लस, ये तीन साइजेस में अवेलेबल होता है। जो अभी मैं आपको साइज दिखा रहा हूं ये 1.5 लीटर है, 1500 ml है।
इसमें टू लीटर का साइज भी आता है, 2.5 लीटर का भी साइज आपको मिलेगा। हालांकि मैं बता दूं इस कैसरोल का परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है और मैं कह सकता हूं कि अगर cello का कोई टॉप सेलिंग casserole होगा तो वो रोटी प्लस ही होता है। इसमें तीनों साइज काफ़ी अच्छे हैं और मैं कह सकता हूं कि इसमें कलर ऑप्शन बहुत ज़्यादा नहीं मिलेंगे। इसमें आपको एक पिंक कलर मिलेगा और अगर बाहर के टेक्सचर की बात करते हैं तो पिंक, वाइट और क्रीम कलर इसमें आपको अवेलेबल है। तो इन तीनों में से जो भी आपको पसंद आता है, और हालांकि मैंने तो बेस्ट बाय लिंक्स आपको नीचे दे रखे हैं जहां से आप जाके इसको अलग-अलग साइजेस अलग-अलग कलर में चूज कर सकते हैं। मगर ये है कि ये वाला casserole आपको काफ़ी किफ़ायती रेंज में और बहुत बेहतर यूटिलिटी के साथ मिलेगा। तो एक बार मैं आपको casserole का पूरा डिटेल व्यू दिखा देता हूं कि इसमें जो आपको लॉकिंग सिस्टम मिलता है वो अंदर से मिलता है। ये देखिए यहाँ पे फोर लॉक्स बने हुए हैं, सब आपके ये समझे कि 180 डिग्री पे सारे लॉक्स हैं। और ये बस आपको इस तरीके से अगर क्लोज करने की बात करें तो यहाँ पे इस तरीके से, और यहाँ पे ये देखिए ये आपका casserole पूरी तरीके से लॉक हो जाता है। बहुत इजी सिस्टम है, बाहर से लॉकिंग सिस्टम नहीं दी है, सिर्फ कैरी करने के लिए छोटा सा हैंडल दिया हुआ है जो कि ठीक ठाक है, बहुत सीमलेस डिजाइन है, बहुत ज़्यादा तड़कता भड़कता नहीं है। cello की ब्रांडिंग है, यहाँ पे एम एल दिया हुआ है कि ये आपका 1500 एम एल में है। अंदर की तरफ से बात करते हैं तो अगर हम ये वाला मैश देखते हैं तो ये तो रोटी का मैश है। अगर आपको रोटी नहीं रखनी है, सब्जी दाल कोई चीज़ और सर्व करनी है तो ये आपका बन जाता है नॉर्मल casserole जिसमें आप कोई भी चीज़ सर्व कर सकते हैं। क्वालिटी की बात करते हैं तो इनबिल्ट क्वालिटी बहुत अच्छी है, बहुत लाइट वेटेड भी है। साथ ही साथ ये आपके घर के लिए एक कह सकते हैं प्रैक्टिकल यूज बहुत अच्छा है इसका, इस casserole का। अगर इसमें आप चाहते हैं स्टेनलेस steel casserole लेना तो cello का रोटी का स्टेनलेस steel casserole का भी लिंक हमने आपको दे रखा है। borosil जैसी सिमिलर डिजाइन उसकी होती है, सिर्फ डिफरेंस क्या होता है, borosil आपको देता है रोटी कोस्टर और ये दे देता है आपको एक कंप्लीट जाली, इस टाइप का जो मैश या ट्रे होती है ये देता है। तो ये दो जो दो चीजें हैं इसमें देखिए डिफरेंस मैंने आपको बता दिया है, ये सिर्फ रोटी के कॉन्सेप्ट के लिए है बट ये मल्टीपर्पज कॉन्सेप्ट के लिए है। तो मुझे अगर मैंने देखा कि काफी प्रैक्टिकल यूज में ये वाला जो casserole होता है, ये वाला जो casserole होता है ज्यादा बेहतर परफॉर्म करता है। बट जैसे कि आजकल है कि लोग प्रेफर करते हैं कि उनको सिर्फ स्पेशली रोटी रखने के लिए casserole चाहिए, तो ये स्टेनलेस स्टील का casserole काफ़ी किफ़ायती प्राइसिंग में और बेहतर रेंज में आपको मिलता है। हालांकि cello और इसमें रेट का बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो ये चीज़ है कि अगर आप roti casserole लेना चाह रहे हैं इंडिया के अंदर तो ये दो ऑप्शन के अलावा मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत बेहतर ऑप्शन है। और अगर काफ़ी लोग जैसे सोचते हैं कि मिल्टन जैसी कंपनी में roti casserole बहुत अच्छे आते हैं, हालांकि मैं आपको बिल्कुल श्योर शॉट बता सकता हूं कि मिल्टन का जो roti casserole आता है वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद इसलिए नहीं आया क्योंकि उसमें बीच-बीच में इश्यूज आ जाते हैं इस टाइप के लिड के बाहर निकलने में, और उसी के कंपैरिजन किया जाए तो cello का ये casserole ज़्यादा बेहतर है। और मैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ ये चीज़ कह सकता हूँ क्योंकि हमने और बाकी लोग के भी मैंने रिस्पॉन्सेज जब देखे हैं तो ये है कि मिल्टन में हर एक चीज़ तो बहुत अच्छी आती है बट roti casserole मिल्टन को ज़्यादा इंप्रूव और ज़्यादा बेहतर निकालना पड़ेगा अगर इनको इन कंपनियों से कंपटीशन करना है और इन कंपनियों से बेहतर परफॉर्म करना है। हालांकि सारे प्रोडक्ट्स तो मिल्टन के काफ़ी अच्छे होते हैं, बट roti casserole में मैं आपको प्रेफर करूंगा cello का Roti plus Casserole और borosil का insulated roti server, जो कि अलग अलग साइजेस में आता है। अब बात कर लेते हैं अभी रिसेंट में आने वाली कुछ ऐसी डील्स के बारे में जिसका इन्फॉर्मेशन आपको देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि अभी रिसेंट में मैंने स्टेनलेस steel casserole के रिव्यूज़ करे, स्टेनलेस स्टील कुकर्स के रिव्यू किए थे, जिसमें ये वाला कुकर जो कॉन्ट्यूरा मॉडल है ये इस समय इतने बेहतर प्राइसिंग में है, जिसके अपडेट के साथ मैं आपको बता दूं कि जो अमेजोन का GREAT INDIAN FESTIVAL चल रहा है, लाइव चल रहा है, तो उसमें मुझे लगता है कि अगर आप छोटे बच्चे की दलिया के लिए या एक स्मॉल साइज कुकर लेना चाह रहे हैं बेस्ट ब्रांड का, जिसमें I S I, U L station दोनों हो, तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। इसमें लगभग आपको 14% के आसपास का DISCOUNT इस समय मिल रहा है, तो ये डील आपको ग्रैब कर लेनी चाहिए। और साथ ही साथ इसमें जो सबसे अच्छा ऑप्शन आपको दिया है ये है एक्स्ट्रा थिक बॉटम। ये वाले मॉडल में आपको काफ़ी एक्स्ट्रा थिक बेस मिल जाता है, जो कि मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। तो अगर कुकर्स के बारे में अगर आपको जो best buy 1.5 litre, 2 litre, 3 litre, 4 litre, 5 litre में अगर आपको बेस्ट बाय देखना है तो वो भी आप लिंक से रेफर कर सकते हैं, जो भी आपको एक बेहतर प्राइसिंग में मिलेगा। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। इसी तरीके से हमारे साथ जुड़े रहिए। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, अगर roti casserole लेना चाहते हैं तो उसके लिए जरूर रेफर करिएगा हमारे लिंक को, जहां से आपको original product all over India के लिए मिल जाएगा। और साथ ही साथ अगर आप कुकर या कुकवेयर लेना चाहते हैं तो आज ही Lucknow Locals को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि दिवाली तक बहुत सारी बेहतर डील्स आने वाली हैं और जो भी डील्स आएंगी उसके बारे में हम आपको जरूर अपडेट करते रहेंगे। Thank you so much, keep supporting us.